हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको दे केस ओफ इतवांग होमेसाइड ये 2009 की मिस्टरी क्राइम मूवी एक्स्पेंट करने वाला हूँ ये चुब मूवी है ये एक ट्रू स्टोरी है हमारी मूवी इतवांग में 1997 में स्टार्ट होती है मूवी स्टार्ट होती है और हम देख सकते हैं कि एक लड़के का टॉलेट में मर्डर हो जाता है राद में फिर पुलिस क्राइम सीन पर पोच्छ थे इस क्राइम के कोट अपांटेड ऋआये जिनका नाम है प्रोस्टर्टेक्टर पार्क ये सुभाई पर उस क्राइम सीन पर आते हैं पाक पुछते हैं कि विक्टिम कौन था उन्हें बताया जाता है कि एक कॉलेज का सीनियर था जो अपनी गर्फरेंड के साथ यहाँ आया हुआ था रात साड़े दस बज़े उसका यह मर्डर हुआ है टौलेट में मर्डर हुआ है तो पाक वहाँ जाकर देखते हैं पर वहाँ सब कुछ साफ हो चुका है पुलिस वहाँ रात में ही पहुझे थे इस होटेल के ओनर ने उन्हें कहा था कि सुबह उन्हें फिर से होटेल ओपन करना है इस वजह से जल से जल उन्हें सब फोटो वगरा क्राइम सीन की ले ली और सब चीजे साफ कर ली टौयलेट यानि और सिंग इन दोनों में डिस्टन्स है तो इतनी दूर तक बलड आया केसे जब डिसकुशन होती है तब हमें हमारे विक्टिम के बारे में पता चलता है विक्टिम का नाम जो जंग फिल था उसकी फैमिली में वो अकेला ही लड़का था उसके फादर ड्राइवर थे वो कॉले घर जा रही थी जोंग फिल को गल्ट्रेंड के साथ और भी टाइम स्पेंट करना था तो वो भी उसके साथ गाड़ी में चड़ गया यह दोनों फिर होटेल में आया कुछ ड्रिंक्स इन्हों ने लिए होटेल में ही जोंग फिल जब ट्वालेट गया तभी उसका मर्डर हो तुमारा पीछा कर रहा था क्या किसी से तुमारी दुश्मन ही थी गल्फ्रेंड के बास इन सब क्वेशन का कोई भी आंसर नहीं है इसके बाद मिल्ट्री में एक सबस्पेक्ट पकड़ा गया था जिसका नाम था पियर्सन सीवी आए की इन्वेस्टिकेशन में पियर्सन इसकी मदर कोरियन थी और फादर अमेरिकल यूस आर्मी को लगा कि पियर्सन एक सबस्पेक्ट है इसे वज़े से उस पर इन्वेस्टिकेशन उन्हों नहीं की थी पियर्सन के बास अब पार्क आते है बाग को बताया जाता है कि पियर्सन हमेशा से अमेरिका में ही रहा है तो उसे कोरियन थोड़ी भी नहीं आती जब वो उसे इन्वेस्टिकेशन कर रहे थे तो उन्हें बहुत सारे प्रॉलम्स आये हैं इन्वेस्टिकेशन को लगता है कि पियर्सन जुट बोल रहा है क्योंकि उसकी मदर कोरियन थी थोड़ी दर में आर्मी से अपॉंटेड ए यह भी होना चाहिए इन सब रोल्स को पुलिस को फॉलो करना पड़ेगा इसके बाद एक ट्रांसलेटर बुलाया जाता है सब क्वेस्टन आंसर चलते हैं बाग पुछते हैं कि तुम उस रात उस होटेल में थे तुमने जॉंक फिल को क्यो मा रहा क्या तुम उसे जानते थ पियर्सन कहता है कि मैं उसे नहीं जानता था पाप पूछते हैं क्या तुम्हारी कोई फाइट हुई थी जाता है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ मैं सिर्फ टॉयलेट गया और वहाँ पर उसका मर्डर होते हुए मैंने देखा पियर्सन कहता है कि जॉंफिल का मर्डर उसके पियर्सन के कपड़ों में बलड था जो उसने गटर में फिक दिये थे यह कपड़े पुलिस के पास है यह वो पियर्सन को फिर से दिखाते हैं कुछ भी सच होगा वह हम पता कर ही लेंगे इसके बाद नेक सिन में हम देखते हैं कि एलेक्स और उसके फादर यह दोनों पाक के पास आते हैं एलेक्स पहले कायब था आर एक खुत पाक के पास आ चुछा है एलेक्स के फाधर कहते के अलेक्स डर गया था वो सिर्फ देखने में बड़ा दिखताह पर फिर वो छोटा ही है फादर को लखता है कि एलेक्स है पाग फिर ऐलेक्स से question पूछना start करते है पाग ऐलेक्स से पूछते हैं उसकी एज क्या है वो कहा रहता था तो सब क्वेश्शन एलेक्स के फादर ही देते हैं आग कहते हैं कि ऐलेक्स को आंसर दिने चाहिए यहां यहाँ वहाँ के question चल रहे है, तो Alice कहता है, कि जो actual में हुआ था, जो main question है, यह answer करने के लिए मैं ready हूँ, Alice फिर बताता है कि उस रात हुआ क्या था, हमें उस रात का flashback दिखा जाता है, जिसमें Alex, Pearson और उसके कुछ friends हैंग आउट कर रहे थे, उन्होंने कुछ burgers विगरा मंगवाए, इन्हें cut करने के लिए कुछ भी नहीं था, तो Pearson ने अपने pocket में से एक knife निकाली, यही knife है, जिससे जोंग का murder हुआ था, यह knife देखकर सब friends surprised होते हैं, एक friend इस knife को देखता है, तो उसका finger cut होता है, Pearson यहाँ कहता है, कि इस knife से मैंने किसी Pearson बोला, तुम्हें मैं कुछ दिखाना चाहता हूँ, यह देखकर तुम्हें मज़ा आएगा, Pearson toilet में गया, Alice के हाथ जरा खराब हो गए थे, तो वो भी हाथ धोने के लिए अंदर गया, वहाँ पर Pearson ने जॉंग फिल पर वार करकर उसे मार डाला, थोड़ा सा blood ऐलेक्स पर भ ब्लेम करते हैं, नेक्सिन में हम देखते हैं कि पाक अपने कलिक के साथ होते है, कलिक उन से कहते हैं कि CID की investigation हुई थी, वस investigation में Pearson ने बता दिया था, कि उसने ही जॉंग फिल का murder किया है, अब उन्हें और investigation नहीं करने चाहिए, यह वो पाक को कहते है, पाक कहते हैं कि CID के पास नहीं है, हम ही हैं, जो इस case की primary investigation कर सकते हैं, Pearson ने क्यों कहा था, कि उसने जॉंग फिल को मार डाला है, तो यह पूछने के लिए पाक उसके पास जाते हैं, Pearson कहता है कि मजो Korean नहीं आती, उस testimony में क्या लिखा था, यह मैं पढ़ नहीं पाया, और मैंने sign कर दी, CID के लो कहता है कि Alex ने जॉंग फिल को जब मारा, तो वो मुझ पर गिर गया था, उसका बहुत सारा खुन बह रहा था, तो सब कुछ मेरे shirt पर आ गया, मैंने फिर उसे पुछ कर दिया, Alex ने पीछे से वार किया था, इस वज़े से उसकी कपड़े पर जादा blood नहीं आया, यह सब प आग भी इन सब चीज़ों को लेकर confused है, फोरेंसिक वालों के पास हो जाता है, पीरसन ने जो खा है, क्या वो सच हो सकता है, यह वो फोरेंसिक वालों को पुछता है, फोरेंसिक वाले कहते हैं, कि नेक पर हमला हुआ था, नेक पर हमला होने से blood एक की direction में spray होता है, अगर Alex ने murder किया है, तो उसके कपड़ों पर कम blood है, अगर blood एक की direction में spray हो रहा है, और Alice का anger अलग है, तो Alice के कपड़ों पर जाता blood ने आएगा, यह चीज़ यहाँ explain हो सकती है, यानि कि Pearson ने जो कहा है, यह सच हो सकता है, पाक और भी investigation करकर, Alice को murder के लिए चार्ज करते हैं, Alice के father ए यह बड़े बड़े लोगों को जानते हैं, एक बड़ा सा lawyer को Alice के लिए hire करते हैं, यह lawyer पाक से बात करता है, कि Alice ने murder नहीं किया है, वो खुच चल कर सामने आया था, पाक उसकी कुछ भी बात मानने के लिए ready नहीं है, जब Alice और Pearson दोनों से फिर से questions पुछे जाते हैं, तो Pearson के बास सब questions के सही से answers है, एलेक्स ने जो story कही है, इसको भी वो सही से detail में नहीं बता सकता, एलेक्स को जादा कुछ याद नहीं है, यह सब wonder करते हैं, पाक का एक कलिक कहता है, कि अगर उन दोनों ने drugs किया होंगे, तो भूल सकते हैं, कि उन्होंने murder किया था, दोनों की intoxication report मंगवाई जाती है, और उसमें नल आता है, यानि कि इन दोनों ने कोई भी drugs नहीं किये थे, तो एलेक्स को जादा details पता नहीं है, तो यह बहुत ही suspicious है, पाक और भी शोर हो जाते हैं, कि एलेक्स नहीं murder किया है, एलेक्स के फादर परिशान हों थे, उन्हें लगता है कि आई डिरेक्टर टेस्ट ले सकते हैं, यह टेस्ट कोड में admissible नहीं होगा, पर फिर भी इन्हें तो बता चल जाएगा, कि इसने यह murder किया था, जब यह टेस्ट किया जाता है, तो पियरसन इसमें पास होता है, और एलेक्स नहीं murder किया है, यह इसमें फ्रू होता है, एलेक् पियरसन ने admit किया, कि उसने murder किया है, अब पियरसन के फ्रेंड से फिर से पाक question पुछते है, फ्रेंड से पुछते है, क्या पियरसन ने admit किया था, कि उसने murder किया है, फ्रेंड कहता है कि नहीं, उसने कहा था, कि चौंग फिल का murder होए उसने देखा था, और उसकी body को उसने push किया पाक पूछते हैं कि अपने टेस्टिमोने में तुमने ऐसा क्यों कहा फ्रेंड कहता है कि मैं बहुत ही कन्फियोज था मुझे पता नहीं चल रहा था कि मुझे क्या कहना चाहिए उस राज सब फ्रेंड से जब टेवल पर थे तब एलेक्स और पियरसन इन दोनों में से कि इसने कहा था कि चलो तुम्हें कुछ फन दिखाता हो यानि कि मर्डर करने वाली थे तो यह बात किस ने कही थी यह पाक पियरसन के फ्रेंड से पुछते हैं फ्रेंड कन्फियोज हो जाता है और कुछ भी आंसर नहीं करता पाक को उसके सूपिरियर ऑफिस में बुलाते हैं इसके बाद हम देखते हैं कि कोट स्टार्ट होता है इस कोट में लॉयर एलेक्स से बुछते हैं कि मर्डर किस नहीं किया था वो कहता है कि यह पियरसन नहीं किया है पियरसन के बारे में कहता है कि वो एक जानवर की तरह है उसे रैंडम वायलेंस करना अच्छा लगता है इ इसे पूछा जाता है कि जब Pearson ने knife निकाली थी तो इन knife किसके pocket में last थी यहां answer करता है कि Alex था जिसके pocket में knife थी पर फिर confused हो कर कुछ भी नहीं पता था इनका और एक friend ने जो smoking करने के लिए stairs से उपर गया था जब murder हुआ तो Alex और Pearson दोनों डोल से stairs तक आये थे तो पहले कौन आ पहले आया था और कौन बात में इससे कोभी फरक नहीं पड़ता पर पाक इस पर जोर देता है कि murder करने के बाद आदमी भागने के कोशिश करेगा तो जिसने murder किया है वह ही पहले जाएगा नेक सिन में हम देखते हैं कि Alex जेल में है उसके फादर उससे मिलने के लिए आये है Alex को fast food पसेन है तो बहुत सारा लेकर आये है फादर को बुरा लग रहा है उन्हें लगता है कि Alex को उन्हें United States में ही रखना चाहिए था Korea में कभी भी लाना नहीं चाहिए था वो कहते हैं कि सब evidence तुम्हारे खिलाफ है और तुम्हारे friend भी तुम्हें ज़्यादा help नहीं कर रहे है Alex कहता है कि मुझे उन्हें दिखाना चाहिए था फादर सप्राइस्ट हो जाते है वो सोचते है कि यह कह क्या रहा है फादर को भी doubt जाता है कि Alex ने शायदी murder किया हो सकता है पर वो फादर है तो इससे ignore कर देते है नेक्स जब court चलता है तो forensic officer को बुलाया जाता है यह सब facts court को बताते है और last में पाक उनसे बोचता है कि अगर आपको guess करना हो कि real murderer कौन है तो कौन हो सकता है forensic expert कहते है कि जिसने भी murder किया था वो बहुत ही strong था John Phil से उसके height जादा थी और यह सब चीज़े Alex में है Alex John Phil से उचा है और उसमें ताकत भी जादा है पाक के उपर इस case को लेकर और भी pressure बढ़ने लग जाता है जो भी situation है इससे clearly पता नहीं चल रहा कि Pearson ने murder किया था क्या Alex ने पाक अपने बच्चों के साथ water gun से खेल कर crime scene फिर से create करना चाते है पर फिर भी इन्हें कुछ भी पता नहीं चलता और एक hearing start होती है इसमें Alex के lawyer कहते है कि आपने कहा था कि Alex के height जादा है इसलिए Alex ने murder किया हो सकता है पर ऐसा नहीं है जब आदमी toilet करता है तो थोड़ा सा हो जुकता है इसी silly argument पर पाक और Alex के lawyer ये दोनों जगड़ते है जच इन दोनों को chambers में लिकर जाते हैं और कहते हैं ये वेसे ये सब नहीं होना चाहिए ये case बड़ा हो चुका है और इसे media coverage वेगरा सब कुछ मिल रहा है तो जच पर भी a pressure बढ़ रहा है ये actual में murder हुआ कैसे था ये judge को फिर से देखना है सब arrange किया जाता है जिसमें Pearson, Alex, उसके lawyers और judge ये सब लोग toilet में आते हैं इस crime scene पर हुआ क्या था ये Alex और Pearson दोनों को बताने की लिकेते हैं एलेक्स ने कहा था ये वो toilet में हाथ धो रहा था पर ये toilet बहुत ही छोटा है अगर Alex हाथ धो रहा था तो toilet में कोई भी अंदर या बाहर नहीं जा सकता murder किस तरह से हुआ था इसके बारे में भी Alex जाद बता नहीं पाता जब Pearson से पूछा जाता है तो पूरे details में वो सब कुछ बताता है ये crime scene से exactly match भी करता है पाक इस case को लेकर disturb हो जाता है वो समझ नहीं पाता कि उसे करना कह चाहिए वो Pearson और Alex इन दोनों को लेकर unsure है इसके बाद हम देखते हैं कि next hearing आती है इस hearing में CID के officer अपनी गवाई देते हैं CID के officer कहते है कि हमने Pearson को चार्ज किया था इसके पीछे एक reason था Pearson अमेरिका में एक गैंग का member है एलेक्स के attorney court को बताते है ये जो CID officer है एक experienced officer है court को इनकी बात माननी चाहिए इसी hearing में Pearson और एलेक्स का और एक friend आगे आता है ये अपनी testimony और साफ साफ देता है तो कहता है कि जिस रात murder हुआ था तब एलेक्स के shirt पर बहुत ही खून था और वो मेरे पास आया मैंने उससे पूछा कि हुआ क्या है तो एलेक्स ने कहा कि मैंने एक आदमी का murder कर दिया है उसे एक करकर बहुत मज़ा आया अब इससे साफ साफ पता चल जाता है कि एलेक्स ही murderer है पाक जज्ज से कहते है कि एलेक्स 18 येर्स का है पर फिर भी एक हैवान है उसने सिब मज़े के लिए जौंफिल को मार डाला उसे maximum penalty यानि कि death penalty होनी चाहिए जज्ज एलेक्स को उम्र के देते और पियर्सन ने थोड़े दिनों के लिए एलेक्स को कवर किया था इस वज़े से एक दिट साल की उसे सजा सुना दे एलेक्स अभी में मानता नहीं वो कहता है कि मैंने murder नह किया है पियर्सन ने या एलेक्स ने इस तरह से वह नहीं लड़ते इस बार वो एक चीज़ को लेकर लड़ते है वो कहते हैं कि अलेक्स में murder किया है इसके पूरे evidence नहीं है एलेक्स में murder शायद नहीं भी किया है इस court की hearing होती है और एलेक्स innocent है यह प्रूब कर दिया जाता ह जौंग फिल की mother भी इस hearing में थी उसके बेटे की killer को छोड़ दिया है यह देखकर वो बहुत रोती है वो फिर पाक के पास आती है पाक को बोचती है कि हुआ क्या अगर एलेक्स ने murder नहीं किया है तो पियर्सन ने किया है यह तो प्रूब होना चाहिए था पियर्सन को भी स सिर्व 11 साल तक सजा हुई है यह सब गलत है पाक इस पर कुछ भी आंसर नहीं कर पाते हैं पाक अपने superior के पास जाते हैं कहते हैं कि इस case को फेज से reopen करना चाहिए वो और भी को सबुद ला सकते हैं कि एलेक्स ने murder किया है पर उसके superior अब इसे मानने के लिए ready नहीं है उसक पाक इस चीज को जाने दे कि उसके superior उसे advice करते हैं पाक कोई अच्छा नहीं लगता पर उन्हें मानना पड़ता है अब हम देखते हैं कुछ time गुजर चुका है एलेक्स फ्री है और अमेरिका जाकर वहाँ वो पढ़ाई कर रहा है चुट्टियों में जब वो कोरिया आता ह तो अपने lawyer से मिलने के लिए आता है वो lawyer का बहुत ही thankful है उसके साथ उसकी girlfriend भी है उसकी girlfriend उसे पुछती है कि तुम lawyer के पास क्यों आये थे किस trouble में तुम थे एलेक्स के lawyer जरा दूर थे पर एलेक्स इस question को क्या answer करता है यो सुनना चाते थे एलेक्स अपनी girlfriend को कहता है कि एक पाक को अभी भी लगता है कि जो हुआ वो बहुत ही बुरा हुआ पर फिर भी एक चीज की उन्हें खुशी है कि Pearson ने murder नहीं किया था और उसको उन्होंने बचाया है Pearson भी उन्हें thank you कहने के लिए आता है जब Pearson जा रहा होता है तो भी पाक को click होता है पाक उसे बुछता है क कि तुम मुझे Korean में thank you कहे रहे थे यह कैसे हो सकता है अगर Pearson को Korean आती है इसका मतलब है Pearson पहले से Britain कर रहा था Pearson कहता है कि जब मैं जेल में था तब वहां मैंने Korean सिखी थी लास्ट में मुवे हमें जड़ा confuse कर दिया हमें 99% तो पता है कि Alex नहीं murder किया था पर Pearson भी इसमें उतना ही सामिल हो सकता है जितना Alex उसमें था यह दोरों एक दूसरे पर ही पूरा हिल्जाम लगा रहे थे मुवे के लास्ट में जिस होटेल में murder हुआ था उस होटेल में पाक पोश्ट है वहां का डॉयरेट हमेशा के लिए बन कर दिया गया है इस डोर के बिचे हमें फिर से जॉंग फिल की बॉड़ी दिखाए जाती है यह रिप्रेजेंट करता है कि इस केस को पूरी तरह से करते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देजेगा मैं बहुत सारी मुविज लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर देजे और बेल इंटिविशन आइकोन दबना में मत पूलिए फिर से मिलेंग और एक ने मुवी के साथ तब तके लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये